देखो, हम लोगों की जो पिछली क्लास हुई थी, उस पिछली क्लास में हमने सेल के बहुत ही फंडामेंटल चीज़ों के बारे में बात की कि सेल आखिर क्या होता है और सेल का मिस मतलब मीनिंग क्या है। अभी कैसा है, ये जो वर्ड सेल है वो अचानक से तो टपका नहीं होगा। ऑब्वियस है कि इस पर्टिकुलर वर्ड को पहली बार किसी ना किसी ने इंट्रोड्यूस किया होगा। तो जिस इंसान ने पहली बार इस सेल को इंट्रोड्यूस किया, उस पर्टिकुलर इंसान ने क्यों इंट्रोड्यूस किया? अब ऐसा तो होगा नहीं कि अचानक से उनको एक रात सपना आया होगा और उन्होंने सोचा होगा कि चलो करके सेल की खोज अपन कर देते हैं और दुनिया को बता देते हैं कि अच्छा इस फलाना चीज़ को हम लोग सेल कहते हैं। ऐसा तो डेफिनेटली नहीं हुआ होगा। कुछ उन्होंने रिसर्च की होगी, उस रिसर्च से कुछ कंक्लूजन्स आए होंगे, है ना, किसी ने कुछ बताया होगा वगैरह वगैरह। तो एक्चुअली आज की क्लास में हम लोग सेल की डिस्कवरी के अलग-अलग क्या स्टेजेस हैं, हम लोग इसको ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पहली बात आपको सेल की दुनिया में ये पता होनी चाहिए कि जो फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर सेल को ऑब्जर्व किया या फिर पूरे वर्ल्ड को सेल के बारे में बताया, तो वो जो पहले इंसान थे दैट वाज रॉबर्ट हुक, ठीक है। ये वो पर्सन थे, आपको इनका नाम एकदम अच्छे से पता होना चाहिए। कौन से ईयर में इन्होंने डिस्कवरी की वो एक्चुअली उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होता है जब तक आप नाइन्थ का बोर्ड एग्जाम्स या नाइन्थ का क्लास का एग्जाम दे रहे हो, अनलेस एंड अनटिल तुम एन टी एस सी या के वी पी आई वगैरह के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हो, तब तक वो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं होती है। बट स्टिल अगर अपन चलो ईयर में भी अगर बातचीत कर लें तो रॉबर्ट हुक ने ये जो वर्ड है सेल, ये दुनिया के सामने पहली बार इंट्रोड्यूस करके दिया था 1665 में। सोचो आज से कितने सालों पुरानी बात है, ठीक है, कितने सालों पुरानी बात है। अब लेकिन अचानक से रॉबर्ट हुक को ये सेल के बारे में बातचीत करने का ख्याल कैसे आया? ऑब्वियसली वो कुछ काम कर रहे होंगे, उस काम से वो कुछ रिसर्च कर रहे होंगे, उस रिसर्च से उन्होंने कुछ सोचा होगा, कुछ सोची हुई चीज़ को उन्होंने लोगों के सामने रखा, तो वो क्या रिसर्च थी? तो देखो एक सब्सटेंस होता है, इस पर्टिकुलर सब्सटेंस को कहा जाता है कॉर्क। अब ये कॉर्क क्या होता है हम आगे की क्लासेस में डिटेल में पढ़ेंगे, बट राइट now अगर मैं कॉर्क के बारे में तुमको जस्ट एक एग्जांपल दूं तो मेरे हिसाब से बैडमिंटन तुम में से बहुत सारे लोगों ने खेला होगा, ठीक है। अच्छा, जब बैडमिंटन आप खेलते हो तो बैडमिंटन में हम लोग बैडमिंटन के अलावा एक शटल नामक एक चीज़ होती है, तो ऐसे में होता क्या है कि जो शटल आपकी होती है, उस शटल का जो नीचे वाला पोर्शन होता है, जैसे कि यहाँ तो क्या होते हैं, ऐसे फेदर्स होते हैं, है ना, फेदर्स होते हैं, बराबर। अच्छा, अब उसके अलावा क्या होता है, नीचे आपको एक छोटा सा क्या दिखता है, ऐसा गोल जैसा कुछ दिखता है। तो ये जो गोल जैसा आपको जो दिखता है, दिस इज बेसिकली आप लोगों का व्हाट, कॉर्क। ये जिस चीज़ से बना हुआ होता है उस पर्टिकुलर चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का कॉर्क कहते हैं। ये कॉर्क होता है। आपने बैडमिंटन खेला है ना, चलो मैं एक काम करती हूँ, इमेज दिखा देती हूँ तुम लोगों को, ठीक है। कॉर्क इन शटल, ठीक है, चलो देखते हैं, इमेजेस में आ जाओ इसका। ये देखो, आप किसी भी एक इमेज को उठा लो, खैर यहाँ तो स्नैपडील, अमेजन, फ्लिपकार्ट यही सब दिख रहा है, बट जो भी है ऊपर वाले हिस्से को फेदर कहते हैं और जो नीचे वाला हिस्सा है उसको बेसिकली हम लोग कॉर्क कहते हैं। तो ये कहलाता है तुम्हारा कॉर्क, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा कॉर्क के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। खैर आजकल जो बॉटल्स बनती हैं हमारी कोल्ड ड्रिंक वगैरह की, इनके जो ढक्कन होते हैं ये आपने देखे हैं किस तरीके के होते हैं, बट जब आप ये देखो इस तरीके के होते हैं, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है मेटल का। बट अगर मान लेते हैं आप केमिस्ट्री की लैब में काम कर रहे हो तो आप लोगों को जो ग्लास बॉटल्स मिलती हैं जिनके अंदर केमिकल स्टोर होते हैं, उनके ढक्कन देखो कुछ इस तरीके के होते हैं, ब्राउन ब्राउन कलर के ढक्कन दिख रहे हैं। This is basically known as cork, ठीक है। तो मैंने तुमको कुछ एग्जाम्पल बता दिए कि आखिर कॉर्क क्या होता है, जो हम डे टू डे लाइफ में बैडमिंटन खेलते वक्त हम जिस शटल का प्रयोग करते हैं, that shuttle is a cork, ठीक है। इसके अलावा हम लोग जो बॉटल लैब्स वगैरह में इस्तेमाल करते हैं उनके जो ढक्कन होते हैं, that is basically a cork. लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूं कि मैडम ये सब बात तो ठीक है, बट फिर भी अगर हमको जानना है कि आखिर कॉर्क होता क्या है, आप किस चीज़ को कॉर्क कहोगे, तो देखो कॉर्क के बारे में बस एक ही बातचीत कहना चाहूँगी कि कॉर्क बेसिकली क्या होती है, और ये डेड टिश्यूज़ होते हैं, ये डेड टिश्यूज़ होते हैं। जैसे अगर आपका कोई पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है, बहुत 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 पुराना पेड़ है, बहुत बड़ा हो चुका है, तो उसका जो आउटर पार्ट होता है ना, ठीक है, जो डेड हो जाता है, उसको बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्क कहते हैं। मैं एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ। देखो कॉर्क इन प्लांट्स, ठीक है, in trees, not plants, trees में हम सर्च करते हैं कि कॉर्क किसे कहते हैं। तो देखो ये दिख रहा है, ये आपका आपका प्लांट दिख रहा है। ये देखो इस प्लांट के जो ये ऊपर आपको काला काला कलर का पार्ट दिख रहा है ना, ये उसकी डेड टिश्यूज है। ये उसके अंदर जो ब्राउन ब्राउन कलर का आपको एक पार्ट दिख रहा है, ये बेसिकली उसका क्या है, कॉर्क है। ये उसका क्या है, उसका कॉर्क है। तो ये होता है cork. Cork is basically what, a dead tissue. Cork basically क्या होती है, किसी भी प्लांट की डेड टिश्यू होती है। उस पर्टिकुलर ट्री के कॉर्क को देखो ऐसे निकाला जाता है, ऐसे निकाल निकाल के रखा जाता है। ये दिख रहा है कैसे वो देखो पेड़ से छील रहा है उसके ऊपर वाले हिस्से को, और छील कर देखो जमा कर रही है वो लड़की, और जमा करके एक पर्टिकुलर जगह कलेक्ट कर रहे हैं। तो ऐसे केस में उस कॉर्क को अलग-अलग आइटम्स को बनाने के लिए फिर हम लोग यूज़ करते हैं। तो इनडायरेक्टली अगर मैं बात करूँ तो ये डेड टिश्यू है of a bark of a tree, किसी भी ट्री के बार्क की डेड टिश्यू है। तो जो रॉबर्ट हुक है ना, वो यही काम कर रहे थे। रॉबर्ट हुक बेसिकली क्या कर रहे थे, इसी पर्टिकुलर कॉर्क को उन्होंने लिया। उनके पास उस ज़माने में, उस ज़माने का मतलब समझते हो, 1995 नहीं 1665, मतलब आज से कम से कम, ठीक है, 400 साल पहले की बातचीत चल रही है, साढ़े तीन सौ, चार सौ साल पहले की बातचीत चल रही है। तो उनके पास ना एक माइक्रोस्कोप था। अब बहुत ही उनके पास एक बेसिक माइक्रोस्कोप था, और वो जो माइक्रोस्कोप उनके पास था वो उनका खुद का डिज़ाइन किया हुआ था। मतलब अभी हम लोग मार्केट में अगर मान लेते हैं तुम्हें बायोलॉजी की ट्यूशन्स लेनी है, तुम्हें बायोलॉजी किसी को सिखाना है, तुम्हारे टीचर को तुमको सिखाना है, तो वो माइक्रोस्कोप का यूज़ करेंगी और तुमको सिखाएँगी। बट जिस माइक्रोस्कोप का यूज़ वो करेंगी वो माइक्रोस्कोप वो खुद तो नहीं बनाने वाले ना, वो जाएँगे इंस्ट्रूमेंट्स की शॉप, वहाँ से माइक्रोस्कोप खरीदेंगे और तुमको पढ़ाना शुरू करेंगे। लेकिन रॉबर्ट हुक उस ज़माने में माइक्रोस्कोप वगैरह उतने अच्छे नहीं थे, बल्कि मैं कहूँगी फिजिक्स उतनी एडवांस नहीं थी, तो उन्होंने अपना माइक्रोस्कोप जो है वो खुद डिज़ाइन किया। उस माइक्रोस्कोप के नीचे यहाँ पर प्लेट में उन्होंने क्या रखा, आपका वो कॉर्क रखा, ठीक है, यहाँ पे उन्होंने कॉर्क रखा और ऊपर से वो उसको क्या कर रहे थे, व्यू कर रहे थे, ठीक है, वो ऊपर से उसको क्या कर रहे थे, व्यू कर रहे थे। तो जब उन्होंने उस पर्टिकुलर कॉर्क को व्यू किया माइक्रोस्कोप के अंडर में, तो वो ये देखते हैं कि उनको वो पर्टिकुलर कॉर्क माइक्रोस्कोप के अंडर में कुछ इस तरीके का दिख रहा है। जैसे अगर आपने मधुमक्खी का छत्ता दिखा है, मधुमक्खी के छत्ते कैसे दिखते हैं, वो मधुमक्खी के छत्ते के जैसा दिख रहा है, एक हनी कोम्ब के जैसा दिख रहा है, ठीक है, किसके जैसा दिख रहा है, एक हनी कोम्ब के जैसा उनको दिख रहा था। तो देयरफॉर उन्होंने कहा कि मधुमक्खियों के छत्तों में जो छोटे-छोटे जगहें होती हैं, इन छोटे-छोटे जगहों को हम एज अ रूम ट्रीट कर सकते हैं कि एक छोटा सा लिटिल रूम है।
और जो आप लोगों की लैटिन भाषा होती है, लैटिन लैंग्वेज की अगर मैं बात करूँ तो लैटिन लैंग्वेज में जो ये वर्ड होता है छोटे छोटे रूम, स्मॉल रूम्स, इन स्मॉल रूम्स को लैटिन लैंग्वेज में क्या कहा जाता है? सेल कहा जाता है। तो इसीलिए वहाँ से पहली बार एक सेल वर्ड की क्या हुई, उत्पत्ति हुई कि अगर मैं उस पर्टिकुलर कॉर्क को माइक्रोस्कोप के नीचे देखता हूँ तो उस पर्टिकुलर कॉर्क के नीचे उस देखने से मुझे ये फीलिंग आ रही है कि वो कॉर्क के अंदर भी बहुत सारे छोटे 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 रूम्स हैं। So therefore we are calling it as what a cell. ठीक है, हेलो, ठीक है, therefore we are calling it as a cell. उसके बाद रॉबर्ट हुक के बाद बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर फील्ड में अपना अपना योगदान दिया। ठीक है, जब हम लोग एनसीईआरटी रीड करेंगे तब उनकी मार्किंग भी हम कर लेंगे कि कौन-कौन से लोग थे, राइट। जैसे एक का मैं तुम लोगों को नाम यहाँ पे लिखवा देती हूँ, लियोनॉक। इन्होंने 1674 में क्या किया, अगेन सेल डिस्कवर किया। बट ध्यान रखना रॉबर्ट हुक ने जो सेल डिस्कवर किया था ये एक उन्होंने डेड सेल डिस्कवर किया था, क्योंकि कॉर्क एक डेड टिश्यू होता है। बट लियोनॉक ने पहली बार क्या किया है, एक लिविंग सेल की डिस्कवरी की थी पॉन्ड के वाटर में। ठीक है, तालाब के पानी में पहली बार उन्होंने क्या किया था, लिविंग सेल की उन्होंने क्या की थी, खोज की थी। तो यानी कि पहली बार सेल डिस्कवर कब हुआ या सेल का वर्ड कब आया, रॉबर्ट हुक के द्वारा, लेकिन वो डेड था। और लिविंग वाला कब आया, 1674 में आया। ठीक है, अच्छा, उसके बाद लिनॉक के बाद एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में उस लिविंग सेल के अंदर, ठीक है, एक न्यूक्लियस नामक एक चीज होती है। न्यूक्लियस क्या होता है हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, बट न्यूक्लियस नामक एक चीज होती है, इसकी डिस्कवरी की। उसके अलावा अगेन पुरकिंजे करके हम लोगों के एक और साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1839 में न्यूक्लियस के अलावा सेल के अंदर प्रोटोप्लाज्म करके एक चीज होती है, इसकी डिस्कवरी की। तो इनडायरेक्टली मैं ये कहूँगी कि धीरे-धीरे अब अलग-अलग साइंटिस्ट लोगों ने वो लोग क्या करना शुरू कर दिया था, सेल तो मिल चुका था, अब सेल के अंदर क्या-क्या चीजें हैं ये उन्होंने पता करना शुरू कर दिया था। तो इस तरीके से डिस्कवरी ऑफ सेल की शुरुआत रॉबर्ट हुक से हुई और पुरकिंजे पे आके स्टॉप हुई। और सिर्फ पुरकिंजे नहीं, आगे और भी बहुत सारे साइंटिस्ट आए, उन्होंने अलग-अलग सेल के अंदर के कंपोनेंट्स को ढूंढा। अभी हम लोग जब सेल वाला चैप्टर आगे पढ़ेंगे डिटेल में तो तुम्हें ये पता चलेगा कि सेल के अंदर में माइटोकॉन्ड्रिया होता है, कई लोगों के सेल के अंदर वैक्यूल्स होते हैं वगैरह वगैरह। तो हर सेल के अंदर हर एक कंपोनेंट की डिस्कवरी किसी ना किसी साइंटिस्ट के द्वारा की गई है। ऐसा नहीं हुआ है कि सडनली किसी दिन कोई साइंटिस्ट उठाया और उसको सेल के अंदर के सारे कंपोनेंट्स के बारे में पता चल गया। विद टाइम धीरे धीरे ये सारी चीज़ें डिस्कवर हुई हैं, कौन से ईयर में डिस्कवर हुई हैं, कौन से साइंटिस्ट ने डिस्कवर की है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे।
बट राइट now अभी हम लोगों को डिस्कवरी ऑफ सेल में सिर्फ इतना ही टॉपिक पढ़ना था जो कि हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है। अब डिस्कवरी ऑफ सेल के बाद एक और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, वो ये आता है कि कुछ साइंटिस्ट ऐसे थे जिन्होंने सेल के बारे में कुछ थ्योरीज बनाना शुरू किया। उन्होंने लोगों को कुछ बताना शुरू किया कि देखो आपने चलो सेल की डिस्कवरी कर ली है, बहुत अच्छी बात, बट हमारे अकॉर्डिंग सेल ये होता है, सेल का ये काम है, वो काम है। तो नेक्स्ट क्लास में हम वो सेल की थ्योरीज के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सी सेल की थ्योरी क्या कहती थी, कितना कहती थी, उसने लोगों को क्या बताया। बट राइट now चार नाम याद होने चाहिए। पहला नाम याद होना चाहिए रॉबर्ट हुक के बारे में, ठीक है, कि इन्होंने बार्क यानी कि कॉर्क यानी कि एक डेड सेल के अंदर पहली बार सेल वर्ड का इस्तेमाल किया। उन्होंने इसको सेल क्यों कहा? क्योंकि जब वो अपने माइक्रोस्कोप के नीचे ये चीजें देख रहे थे तब उनको वो एक हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखा, तो उन्होंने उसको एक नाम दे दिया रूम, और लैटिन भाषा में उसको हम लोग क्या कहते हैं, सेल। डन। अच्छा, उसके अलावा ल्यूनवेक 1660, अ, 1674 में इन्होंने पहली बार एक लिविंग सेल की खोज की, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर साइंटिस्ट लोगों के पास एडवांस माइक्रोस्कोप वगैरह आने लगे, वो अब सेल के अंदर के कंपोनेंट्स ढूँढने लगे। जैसे आपके बॉडी के अंदर अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं ना, तो वो ये देखने लगे क्या सेल के अंदर भी कुछ है या फिर सेल एक हॉलो चीज है। तो उन्होंने ढूंढा, उन्हें पता चला कि नहीं यार सेल एक हॉलो चीज नहीं है, सेल के अंदर बहुत कुछ है। तो रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में, सोचो 1674 के बाद 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस को ढूंढा और पुरकिंजे ने 1839 में प्रोटोप्लाज्म को ढूंढा। तो इस तरीके से फिर डिस्कवरी चलती गई, चलती गई, चलती गई और नए नए कंपोनेंट्स दुनिया में लोगों के सामने आते गए, ठीक है। तो कल की क्लास जो हमारी रहेगी वो सेल थियरी पे बेस्ड रहेगी कि सेल थियरी क्या थी और वो लोगों को क्या बताती थी, और फिर उसके बाद हम लोग धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे शॉर्ट शॉर्ट क्लासेस के थ्रू, बड़ा लंबा लंबा क्लासेस लेके नहीं, छोटे छोटे वीडियोस के थ्रू, एक एक छोटा छोटा सब टॉपिक पढ़ते हुए, ठीक है। चलो फिलहाल यहाँ पे इस चीज़ को रोकते हैं।